हेलो दोस्तों, Tentaran डॉट कॉम में आपका स्वागत है। हर नए साल में हम अपना भविष्य जानना चाहते हैं। यह जानना चाहते हैं कि यह साल हमारे लिए क्या लेकर आया है, कैसा रहेगा ये साल, करियर, प्यार, व्यापार, शादी, नौकरी और सेहत के बारे में। तो चलिए जानते हैं नए साल का rashifal. सबस्क्राइब करें हमारा चैनल Tentaran डॉट कॉम और दबाएं बेल आइकन ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। मिथुन राशि साल 2019 मिथुन राशि के जन्मे लोगों के लिए इस वर्ष आपको स्वास्थ्य का अच्छा लाभ मिलेगा। साल के शुरुआत में ही यानी कि जनवरी में ही आपकी सेहत को लेकर थोड़ा सा सावधान रहना होगा। ये साल आपके कैरियर के लिए सामान्य रहने के संकेत दे रहा है। हालांकि यदि आप कड़ी मेहनत करते हैं तो ये साल आपके कैरियर के लिए अच्छा हो सकता है। इस वर्ष आपको आर्थिक जीवन में कोई बड़ी उपलब्धि हासिल होगी। आर्थिक लाभ के भी योग बन रहे हैं। व्यापार में नए नए आइडियाज़ आपके आर्थिक लाभ को बढ़ाने में मदद करेंगे। किसी भी काम को पूरा करने के लिए आप डटकर लगे रहेंगे। साल के मध्य में आपके काम करने के ढंग में बदलाव हो सकता है। नौकरी ढूंढने वालों के लिए जुलाई में सफलता मिलेगी और जो नौकरी पर हैं उनका प्रमोशन भी हो सकता है। इस साल आपको अपनी सेहत का खास ध्यान रखना पड़ेगा। अच्छे से व्यायाम करें और खाने का ध्यान रखें। खान पान में लापरवाही आपको पेट के रोग दे सकती है। यह साल इंजीनियरिंग और मेडिकल की पढ़ाई कर रहे छात्रों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर ये पारिवारिक दृष्टि से देखा जाए तो ये साल मिला जुला रहेगा। परिवार में किसी तरह के कलेशों से बचकर रहें। मनमुटाव हो सकता है। साल के अंत में संतान की सेहत का ख्याल रखें। साल के शुरुआत में रिश्ते अच्छे बनेंगे। अपने जीवन साथी की बातों को ध्यान से सुनें और समझने का प्रयास करें। जो लोग विवाह योग्य हैं उनका इस साल में विवाह होने के अच्छे योग हैं। साल के आखिर में शुभ काम भी होंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस साल जो आपको उपाय करना है। शनि या राहु केतु की दशा से गुजर रहे लोगों को हर मंगलवार को हनुमान जी को चोला चढ़ाना चाहिए और अपनी जेब में सफ़ेद रंग का रुमाल त्रिकोण बनाकर रखें, उससे अच्छा लाभ मिलेगा। तो ये तो था 2019 की राशियों का भविष्य। और बने रहिए Tentaran डॉट कॉम पर।